हिम्मत नहीं हारे के बानी जा हमनी के हमनी के बानी जा हमनी के लड़ाई लड़ल जाई खाना उना सब ध्यान दिए सर ध्यान दिए सर।
खाने वाले मर्द हैं। लग रहा है।
तमिलनाडु में बिहारी मजदूरों के मारपीट मामले को लेकर फर्जी वीडियो चलाने और हिंसा फैलाने को लेकर बिहार पुलिस की तरफ से बिहार के कुछ यूट्यूबर्स पर एफआईआर दर्ज किया गया था। आपको बता दें कि उनको सबसे पहले तो नोटिस दिया गया था, जिसमें कि कुछ लोग चले गए और कुछ लोगों की गिरफ्तारी हुई, लेकिन इस मामले में आरोपी manish kashyap लगातार फरार चल रहे थे। आपको बता दें कि कुछ दिनों के बाद पुलिस की तरफ से एडवाइजरी जारी करके यह कहा गया कि उन पर अरेस्ट वारंट जारी किया जाएगा और उनको गिरफ्तार किया जाएगा। आपको बता दें उसके बाद भी manish kashyap हाजिर नहीं हुए, जिसके बाद से manish kashyap के घर पर पुलिस कुर्ती जब्ती करने गई, जिसके बाद manish kashyap ने खुद ही जगदीशपुर थाने में सरेंडर कर दिया। आपको बता दें कि जब उन्होंने सरेंडर किया तो इसके बाद से कई तरह के वीडियो सामने आए। आपको बता दें कि सोशल मीडिया पर तमाम तरह की वीडियो सामने आई, जिसमें कि एक वीडियो यह भी आया था कि जब उनकी गिरफ्तारी हुई तो आम जनता ने पूरी तरह से manish kashyap को घेर लिया था। थाने के बाहर लोग manish kashyap जिंदाबाद के नारे लगा रहे थे और उसके बाद जो अब नया फोटो सोशल मीडिया पर सामने आया है उसमें यह दिखाया जा रहा है कि manish kashyap के हाथ में हथकड़ी लगाई जा रही है और लोग उनके साथ manish kashyap जिंदाबाद के नारे लगा रहे हैं। आपको बता दें कि इसी क्रम में अब एक नया वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है, जो कि manish kashyap की गिरफ्तारी के समय का है। आपको बता दें कि उस समय manish kashyap को पुलिस कस्टडी में ले रही थी, उसी वक्त उनकी आंखों से आंसू छलक रहा था। उनके सहयोगी उनको दिलासा दे रहे थे कि भाई घबराना मत, हम लोग तुम्हारे साथ हैं और लड़ाई लड़ेंगे। और उस वक्त आप साफ तौर से देख सकते हैं कि manish kashyap की आंखों में कैसे आंसू दिख रहे हैं। वहीं बैठे अधिकारी कह रहे हैं कि आप दिलासा दे रहे हैं और आप खुद ही रो रहे हैं। फिर सामने खड़ा व्यक्ति जो उनको दिलासा दे रहा है वह कहता है कि भैया के खाने पीने का ध्यान रखिएगा। इस पर अधिकारी यह कहते हुए नजर आ रहा है कि आपसे ज्यादा हम उनका ध्यान रखेंगे, आप चिंता मत करिए, जितना आप ख्याल नहीं रखते होंगे उससे ज्यादा हम इनका ख्याल रखेंगे। लेकिन ऐसे में अब सवाल यह उठता है कि आखिर manish kashyap के आंखों में आंसू क्यों आया था? आखिर manish kashyap अपने सहयोगी साथी को देखकर इतने भावुक क्यों हो गए? आप साफ तौर से देख सकते हैं इस वीडियो में कि कैसे manish kashyap की आंखों से आंसू छलक रहा है। दरअसल आपको मामला तो पता ही होगा कि तमिलनाडु मामले में बिहारी मजदूरों के साथ मारपीट के मामले में इन्होंने फर्जी वीडियो बनाकर चलाया था, जिसके बाद से पुलिस कुछ लोगों को चिन्हित करके उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज की थी। साथ ही आपको बता दें कि उनमें से कुछ लोगों को पहले ही गिरफ्तार किया जा चुका था, लेकिन manish kashyap लगातार इस मामले में फरार चल रहे थे और अंततः बिहार पुलिस को कुर्ती जब्ती करने उनके घर जाना पड़ा, जिसके बाद manish kashyap ने खुद सामने से आकर जगदीशपुर थाना में सरेंडर कर दिया और इस मामले को लेकर उनको गिरफ्तार किया गया है। फिलहाल इस खबर में बस इतना ही। आगे की तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ, देखते रहें The India Top. धन्यवाद।